हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, काफ़ी दिनों से मैं बीमार थी, इसकी वजह से वीडियो नहीं अपलोड कर रही थी। तो अल्लाह का शुक्र है अब मैं अच्छी हो गई हूँ। तो आज की जो मेरी रेसिपी है वो है masala bhindi fry. दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसे रोटी या चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसे बनाने के लिए। तो देखिए, यहाँ पर हमने ढाई सौ ग्राम bhindi लिया, इसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब किचन तवल से पोंछ करके इसे हमने कट कर लिया है। थोड़े से मोटे मोटे हमने कट किए हैं इसे। और यहाँ पर पैन गर्म होने के बाद मैंने तीन टेबल स्पून के करीब सरसों तेल डाला है। सरसों तेल की जगह रिफाइंड तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने हरी मिर्ची, थोड़ी सी लहसुन, यानी एक दो लहसुन ली है हमने और उसे कट कर लिया है। और एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। तो तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा जीरा डाला है। जीरा हल्का सा भुन जाए उसके बाद हम इसमें लहसुन, हरी मिर्च, प्याज डालेंगे और इसे हल्का सा सौटे करेंगे। बस सिर्फ इस तरह से हमें इसे हिला लेना है। और जो कटी हुई bhindi हमने रखा था वो डालेंगे। इसे डाल करके अच्छे से मिला लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे थोड़े से भून लेंगे प्याज, लहसुन और हरी मिर्च के साथ। बहुत ही टेस्टी बनती है। इस तरीके से भी कभी-कभी बना के खाएंगे। और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी और आधा छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ, या फिर नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इसे भून लेंगे कुछ देर तक, फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो देखिए ये कितनी अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। प्याज, लहसुन सब गोल्डन हो गए हैं। तो इसमें मैं थोड़े से मसाले डाल रही हूँ, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़े से आमचूर पाउडर, एक पिंच garam Masala. अगर आमचूर पाउडर ना हो तो फिर स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अभी फ्लेम मैंने लो किया हुआ है और लो फ्लेम पर अच्छी तरह से हम इसे मिक्स, मिक्स करेंगे पहले, और उसके बाद थोड़े से फ्लेम को मीडियम करके इसे और अच्छी तरह से भून लेंगे। देखिए ये हमारी कितनी अच्छी masala bhindi fry बन करके रेडी हो गई है। बहुत ही टेस्टी बनती है। कभी कभार इस तरीके से भी बना करके खाएं, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये हमारी masala bhindi fry रेडी हो गई है। इसे मैं निकाल लेती हूँ प्लेट में। तो देखें ये कितनी बेहतरीन लग रही है। इसे रोटी या चावल के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ Subscribe करिएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में।